क्या ICAI grace marks provide करते जिसका जवाब है जी हाँ। तो क्या इस बार ca foundation June 23 के एग्जाम में Grace marks provide किया जाएगा? इसके बारे में डिटेल में बात कर लेते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं Grace marks कहते हैं किसको है। कुछ नंबर से स्टूडेंट्स फेल होते रहते हैं तो एडिशनल मार्क्स दे करके स्टूडेंट्स को पास कर दिया जाता है। तो अब बात कर लेते हैं आईसीआई कुछ ऐसा केस होता है जहां पे Grace marks provide करते हैं। सबसे पहला केस है अगर कोई पेपर हार्ड पूछा जाए, हार्ड क्वेश्चन पेपर जो कि सारे स्टूडेंट्स को लग रहा है, तो पासिंग परसेंटेज को मेंटेन रखने के लिए ICAI Grace marks provide कर देते हैं। इसके अलावा अगर कोई पेपर में, कोई भी क्वेश्चन पेपर में मिस्टेक होता है तो इसके बदले में ICAI Grace marks provide करते हैं। और मैं ये सब चीज हवा में नहीं बात कर रहा हूं, आपको प्रूफ भी दूंगा। और तीसरा केस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर कोई स्टूडेंट्स एक पेपर में स्ट्रगल कर रहा है पास करने के लिए, बाकी का तीन पेपर अच्छा गया, तो इस केस में भी आईसीआई ज्यादा चांस है Grace marks provide कर देते हैं। इसके अलावा आईसीआई का कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होगा। वैसे भी कुछ केस होता है जहां पे आईसीआई को लगता है तो स्टूडेंट्स को Grace marks provide कर देते हैं। देखो, अगर हार्ड क्वेश्चन आएगा तो आईसीआई पासिंग परसेंटेज को मेंटेन रखने के लिए Grace marks provide कर देते हैं, चाहे पेपर वन हो, पेपर टू हो, paper three and paper four, या इसके अलावा कोई भी पेपर में कोई भी क्वेश्चन में ही मिस्टेक हो जाता है तो वहां पे भी Grace marks provide करते हैं। पिछले बार लॉ में सारे स्टूडेंट्स को दो नंबर का Grace marks मिला था। जैसे कि आप लोगों को पता है paper one and paper two subjective होता है, तो यहाँ पे स्टेप मार्क्स भी मिलता है, तो आप लोग ज्यादा टेंशन ना लीजिए। लेकिन अगर paper three and paper four में 39.25 आ रहा है या 39.50 आ रहा है या 39.75 आ रहा है, then ऐसे केसेस में सीधा 40 मार्क्स हो जाएगा। अब जो मैं केस बता रहा हूं, ज्यादा चांसेस है ऐसे केसेस में भी ICAI Grace marks provide कर देते हैं। केस ये है कि अगर आपका सारा पेपर, तीन पेपर अच्छा गया हो और एक पेपर में स्ट्रगल कर रहे हो पास करने के लिए, तो वैसे केसेस में भी आईसीआई ज्यादा चांस है कि पास कर देते हैं। एग्जाम्पल के लिए समझ लेते हैं, paper one, paper two, paper three, paper four है, इनमें से कोई तीन पेपर में आपको एग्रीगेट 200 मार्क्स बन रहा है, तीनों पेपर को ऐड करके एग्रीगेट 200 मार्क्स बन रहा है। इसके अलावा कोई एक पेपर है जहां पे एक से लेकर के पांच मार्क्स शॉर्ट पड़ रहा है, तो ऐसे केसेस में आईसीआई पांच नंबर तक स्टूडेंट्स को Grace marks provide कर देते हैं, ज्यादा चांस रहता है। अब स्टूडेंट्स के मन में डाउट आ सकता है, तीन पेपर में एग्रीगेट नहीं पुर पा रहा है, फिर भी वो एक पेपर में कुछ मार्क्स से फेल करते हैं, तो आईसीआई बीओएस के चेयरमैन बता रखे हैं क्लियर कि वो एक दो मार्क्स से स्टूडेंट्स को फेल नहीं करते। बाकी मैं स्टूडेंट्स यही बोलूंगा, ये भी थोड़ा बहुत लक फैक्टर भी मैटर करता है, ऐसा मुझे बोलना नहीं चाहिए, लेकिन कुछ केसेस में लक भी मैटर कर जाता है। ऐसे केस में कुछ स्टूडेंट्स को मैं एग्जैक्ट 200 मार्क्स पे पास होते देखा हूं। अब आपके मन में डाउट आ सकता है क्या जून 23 के एग्जाम में Grace marks मिलेगा? इसका जवाब है जी हाँ मिलेगा। पेपर वन एंड पेपर टू में स्टेप मार्क्स भी मिलेगा और इसके अलावा पेपर थ्री एंड पेपर फोर में 39.25, 39.50 या 39.75 होगा, इसके जगह पे आपको 40 मार्क्स कर दिया जाएगा। अब प्रूफ के लिए आपके सामने एक रिजल्ट शो करा, ये ca foundation दिसंबर 21 का रिजल्ट है और आप लोग कंफर्म कर लेना दिसंबर 21 में लॉ के एग्जाम में एक भी क्वेश्चन में मिस्टेक नहीं था। दिसंबर 21 का रिजल्ट आया, स्टूडेंट्स पास किए, मेरे पास स्क्रीनशॉट आया और मुझे बोले कि लॉ में एग्जैक्ट 40 मार्क्स है, क्या हम आरटीआई से अपना सर्टिफाइड कॉपी मंगवा करके चेक कर सकते हैं? मैंने बोला कि बॉर्डर पे हो, आप चाहो तो मंगवा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं।
वैसे सबसे पहले आप तीन पेपर का मार्क्स को ऐड करना, ये तीन पेपर का जब मार्क्स को ऐड करोगे ना तो 200 प्लस एग्रीगेट हो जाएगा। जब स्टूडेंट्स का आरटीआई से सर्टिफाइड कॉपी आया तो वहां पे लॉ में 35 मार्क्स लिखा हुआ था। स्टूडेंट्स डर गया, उन्हें ऐसा लगा कि उनको फेल नहीं तो कर दिया गया। तो मैंने इंस्टाग्राम पे जवाब दिया था आपको 5 मार्क्स Grace marks का दिया गया। तो आपके मन में जवाब आ रहा होगा कि कैसे पता करें कि ICAI grace marks दिया या नहीं दिया। जब आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा, रिजल्ट पे जितना मार्क्स लिखा होगा, इसके बाद सर्टिफाइड कॉपी मंगवाना और सर्टिफाइड कॉपी पे कम मार्क्स लिखा होगा तो जितना का डिफरेंस होगा उतना आपको Grace marks मिला होगा। अब ध्यान से बातें को सुन लेना, जैसे ही ca foundation का एग्जाम पास करोगे, I hope कि आप लोग अच्छे मार्क्स से पास करो। इसके बाद आपको सीए इंटरमीडिएट न्यू सिलेबस में रजिस्ट्रेशन करना होगा। डिटेल वीडियो इस चैनल पे आएगा, तो आप लोग अभी से सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए।